मेरा जो मकसद है शेयरों को होल्ड करने का, वो लाजमी हमें एक दिन बलवान जरूर करेगा, क्योंकि कोई भी शेयर बिना मतलब का हमारे पोर्टफोलियो में आ नहीं सकता। तो प्राइस के अनुसार, भैया प्राइस के अनुसार शेयर चल रहा था, प्राइस के अनुसार हमने ले लिया, प्राइस नीचे आया हमने बेच दिया, प्राइस ऊपर आया तब भी हमने बेच दिया, लॉस भी कर लिया, प्रॉफिट भी कर लिया। कहता कि आपको किसी अच्छे शेयर से निकल के भागना है, किसी पेन स्टॉक को आपको खरीदना है। कल जब लोगों ने मेरे से जेपी पावर के बारे में पूछा, मैंने उसकी स्थितियाँ बता दी कि कोई किस व्यू से अपनी चीज़ों को बताता है उस पर अमल करो, पर आप किस वजह से शेयरों के अंदर हैं, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट वो होता है। इसी फ्यूचर है या नहीं है। भैया अगर 500 गीगावाट तक की क्षमता 2030 तक के करनी है तो वो पवन, सौर और महत्वपूर्ण क्या रहेगा, जल विद्युत। टारगेट पर दूसरे ब्रोकरेज फर्म के चीज़ों के अनुसार जो वो बोल देते हैं यहाँ तक शेयर जाएगा वहाँ तक जाएगा, उन स्थितियों को हम नहीं समझेंगे तब तक के। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है sarthak Bazar Se। आज बात करेंगे एनएचपीसी की, बात करेंगे सर suzlon energy की। काफ़ी दिनों से मैंने Vodafone आइडिया की कोई वीडियो नहीं बनाई है, उस पर भी बात करेंगे सर। देखो सर, इन सब की बात करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जब जब हम किसी दूसरे के टारगेट पर, दूसरे ब्रोकरेज फर्म के चीज़ों के अनुसार जो वो बोल देते हैं यहाँ तक शेयर जाएगा वहाँ तक जाएगा, उन स्थितियों को हम नहीं समझेंगे तब तक के शेयर मार्केट में हम कठपुतली बनकर ही रह जाएंगे। ये ध्यान रखना मेरी बात कि कोई किस व्यू से अपनी चीज़ों को बताता है उस पर अमल करो, पर आप किस वजह से शेयरों के अंदर हैं, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट वो होता है। आप कई ब्रोकरेज फर्म को अगर आप देखते हैं जिन्होंने पहले भेल पर बड़ी-बड़ी कंपनियों के अंदर अपनी एनालाइज की और वहाँ पर उन किसी शेयरों को निगेटिव या किसी शेयरों को पॉजिटिव बनाया, बताया अपनी एनालाइज के थ्रू, तो वो उनकी अपनी एनालाइज है। पर क्या होता है, समय बीतने के बाद वो सारी स्थितियां आगे की तरफ जाती है। बीच में मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने आपको समझाया था कि भैया अगर आपका टारगेट किसी भी अच्छे शेयर का बड़ा है, लंबा है, तो वो लंबे विषय के साथ होगा और वो कंपनी के फंडामेंटल, कंपनी की काम की स्थितियां, फ्यूचर का वो शेयर है या नहीं है, इसे देखकर आपकी प्रतिक्रिया उसके अंदर बननी चाहिए। कोई सा शेयर दो सौ रुपये का आपके पास है, मैंने आपको फिर बता रहा हूँ, उसे आपको पाँच सौ हज़ार में देखना है तो वो दो सौ से ऊपर जाएगा तब वो उस स्थितियों में पहुंचेगा। खरीदा आपने दो सौ में रखा है, मिल वो डेढ़ सौ में रहा है, अब पचास का लॉस हो रहा है। तो जिस शेयर से तुम पाँच सौ हज़ार दो हज़ार कमाना चाह रहे हैं, टारगेट लेके चल रहे हैं भाई पाँच सौ हज़ार दो, तो वो शेयर पचास रुपये कम नहीं होके दिखाएगा आपको? क्या वो कुछ लोगों को बाहर नहीं निकालेगा? कितने लोग मल्टी बैगर तक जाते हैं, गिने चुने। बीच में आपको कुछ ऐसी भी न्यूज़ दिखी, किसी के पास एमआरएफ के शेयर थे, वो करोड़पति बन गया, ये हो गया, वो हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि कुछ चीज़ें रख कर भूल गई और वो भूलने के बाद कुछ अच्छा हो गया। तो ये जो शेयर मार्केट है, ये भूल कर रख कर छोड़ दो उसको अच्छे शेयरों के अंदर। भैया शॉर्ट करना, ये करना, वो करना, वो आप जो मर्जी कर सकते हो, पर लंबे समय के विषय अच्छे शेयरों के अंदर जब किसी चीज़ के लिए निगेटिव पॉजिटिव चीज़ें आती हैं तो सबसे पहले उसके वजूद को आपको तलाश करना पड़ेगा। और जब तक कि आप वजूदों को तलाश नहीं करोगे, संकट में घिरे रहेंगे हम। इतनी सी एक बात मेरी समझ लेना। अब ये इतनी सारी बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी दिनों से एक न्यूज़ चल रही है कि सैंतालीस परसेंट तक के एनएचपीसी का शेयर, जो एक जल विद्युत की एक बड़ी देश की कंपनी है और जिसके पास अच्छा खासा पोर्टफोलियो जल विद्युत के अंदर है और जो सोलर पवन की स्थितियों के लिए भी वर्क कर रही है और जो नेपाल की परियोजना के लिए भी वर्क कर रही है और देश के अंदर एक जल विद्युत की बड़ी क्षमता बनाने की तैयारी अरुणाचल प्रदेश में कर रही है, जिसके अंदर दिबांग और सुबनसिरी जैसी परियोजना है, जिसकी परियोजना जम्मू एंड कश्मीर में चल रही है और जिसके लिए पाकिस्तान भी उस चीज़ों को देखने आता है कि भैया ये हमारे देश के लिए भला है या नहीं है। तो काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट जो हैं एनएचपीसी के चल रहे हैं। और ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि अच्छे शेयरों से प्रॉफिट भी लेना है और उसी अच्छे शेयर को लंबी दिशा के साथ भी देखना है। अभी कोटक इंस्टीट्यूशनल ने इसके जो टारगेट अड़सठ रुपये यानी करीब सत्तर रुपये के दे दिए हैं, उससे काफ़ी लोगों के दिल टूट रहे हैं। देखो सर, दिल टूटने वाली चीज़ें अगर मार्केट में करोगे तो कुछ भी, मैंने कहा आप अपने वजूद के साथ देखिए कि क्या एनएचपीसी फ्यूचर है या नहीं है। भैया अगर 500 गीगावाट तक की क्षमता 2030 तक के करनी है तो वो पवन, सौर और महत्वपूर्ण क्या रहेगा, जल विद्युत। और जल विद्युत के अंदर जब एक अच्छी कंपनी एनएचपीसी अन्य अन्य चीज़ों के लिए भी वर्क करती है तो क्या इसका फ्यूचर आपको आगे दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? आगे कोयले से कम से कम हम उपयोग थर्मल पावर का आगे कई सालों बाद जो करेंगे, कमी करेंगे, डीजल हो गया, इन सब चीज़ों के लिए, तो वहाँ जब बिजली उत्पन्न जल से होगी तो क्या ये एक वैल्यूबल चीज़ें हैं कि नहीं है? कुछ चीज़ों को प्रॉफिट लेने के बाद छोड़ दिया जाता है और उसे उस हाल में छोड़ दिया जाता है कि भैया ये फ्यूचर बनेगा, वरना खरीदना बेचना करते रहेंगे। मैंने आपको फिर कहा है दस साल बाद भी वहीं रहेंगे हम। मैंने आपको एक अपने दोस्त का उदाहरण दिया था, वो मेरे से बहुत पहले से बाज़ार में है, अचानक से उसे मेरे बारे में पता लगा, हम दोनों में बातें हुई, पर वो ना बड़े बड़े लॉस बुक कर लेता था अच्छे अच्छे शेयरों से, जैसे मैंने अभी आपको बताया चार तारीख को भी उसने ये चीज़ें की हैं। अंत में उसके पास वही अमाउंट है जो उसने लगाई थी, या उससे नीचे ही होगी थोड़ी बहुत। क्या मिला इससे? समय भी चला गया, स्थितियाँ भी ख़राब हो गई, और जो हमने प्रॉफिट कमाया उससे हमने कुछ चीज़ें खरीदी भी नहीं है। तो जब आप अपने बाज़ार में अपनी स्थितियों के अनुसार काम नहीं करते हो कि भैया कौन क्या आपको समझा रहा है, कौन क्या टारगेट किस वजह से दे रहा है, तो क्या वो स्थितियां से हम अच्छे हो सकते हैं? एनएचपीसी क्या आपको नहीं लगता कि ये आगे जल विद्युत के लिए वर्क करेगा? एनएचपीसी क्या आपको सुनहरे अवसर जो इसके फ्यूचर के हम देख रहे हैं, क्या वहाँ तक के सही? अभी जो 47% गिर सकता है, ये उनकी अपनी एक राय है, उनकी अपनी एक एनालाइज है, और इस एनालाइज को हम भुनाएंगे क्योंकि यहीं पर अपनी स्थितियों को और ऐड करने वाली स्थितियां आएंगी। क्योंकि जब ये शेयर, अच्छे शेयर जब नीचे की चीज़ों की तरफ आते हैं तो हम जैसे लोग तो होते हैं एग्जिट, और बड़े लोग उसके अंदर करते हैं एंट्रियां। तो आपका मकसद शॉर्ट का था, वहां तो दिल टूट जाएंगे। आपका मकसद शॉर्ट के साथ लॉन्ग का भी है तो वहां आपके दिल जुड़ जाएंगे। तो मेरे पास तो भैया ये शेयर है और कई बार इससे प्रॉफिट भी लिया है, और अब इसकी स्थितियां अगर ये और थोड़ा सा नीचे आए तो वहाँ पर अपनी स्थितियों को मजबूत करूंगा, क्योंकि मुझे सुबनसिरी, दिबांग, जम्मू कश्मीर, ये उधर की सारी परियोजना इसकी पता है और सारी मैंने आपको इसके बारे में बता भी रखा है। तो जो वैल्यूबल शेयर होते हैं उनका हमें काम पता होता है, इसलिए ये जो टारगेट आते हैं इसको हम भुनाते हैं फिर अलग तरीके से। तो ये स्थिति आपको समझनी है। जून 2023 में एनएचपीसी ने दो हज़ार सात सौ सत्तावन करोड़ की सेल्स करी, दो हज़ार सात सौ सत्तावन करोड़, एक हज़ार पिचानवे करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट। जून 2024 में कंपनी ने दो हज़ार छह सौ चौरानवे करोड़, मतलब इतनी ज़्यादा भी कम नहीं सेल करी है पिछले क्वार्टर से अगर देखें, साल दर साल कम कर दी है, पर इस बार इसने जो प्रॉफिट लाकर दिखाया वो एक हज़ार एक सौ आठ करोड़ का प्रॉफिट है, जो एक हज़ार पिचानवे करोड़ का था। थोड़ी सेल्स स्कीम के, लेकिन प्रॉफिट कंपनी का ज़बरदस्त आया है। दूसरा आपको समझना है कि अगर इसका हम जून का बैलेंस शीट देखें तो उसके अंदर सबसे पहले एक चीज़ देखा करो आप, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना आता है। जितना ज़्यादा कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा कंपनी वैल्यूबल होती है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी काम से जो चीज़ें कर रही हैं उसके अंदर अगर इसके हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो करीब एक हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ रुपए का है, जो इससे पहले क्वार्टर में जो था करीब आठ सौ पिचासी करोड़ का था, उससे पहले करीब सात सौ इक्कीस करोड़ का था और अब एक हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इनका बढ़ रहा है। जब कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता है तो आगे जाकर वो और वैल्यूबल होगी, क्योंकि इसके पास काफ़ी परियोजना है, उस परियोजना के लिए समय लग सकता है। मैं आपको अलग-अलग ढंग से चीज़ों को समझा रहा हूँ। भैया मैं ये नहीं कहता कि आपको किसी अच्छे शेयर से निकल के भागना है, किसी पेनी स्टॉक को आपको ख़रीदना है। कल जब लोगों ने मेरे से जेपी पावर के बारे में पूछा, मैंने उसकी स्थितियाँ बता दी, और अब मैं आपको जो स्थितियाँ बता रहा हूँ एनएचपीसी की, लोग मेरे पास कमेंट कर रहे हैं ना सर ये फोर्टी सेवन परसेंट तक गिर सकता है। भैया गिरने को तो ये मैं कहता हूँ बीस में भी आए। आपने देखो सर, जो शेयर मार्केट में वर्क करते हैं अधिकतर लोग करते होंगे प्राइस के अनुसार। भैया प्राइस के अनुसार शेयर चल रहा था, प्राइस के अनुसार हमने ले लिया, प्राइस नीचे आया हमने बेच दिया, प्राइस ऊपर आया तब भी हमने बेच दिया, लॉस भी कर लिया, प्रॉफिट भी कर लिया, काम समझ में नहीं आया। तो मेरा जो मकसद है शेयरों को होल्ड करने का, वो लाजमी हमें एक दिन बलवान जरूर करेगा, क्योंकि कोई भी शेयर बिना मतलब का हमारे पोर्टफोलियो में आ नहीं सकता। उतार चढ़ाव चले। कल मैंने आपके लिए सेल पर वीडियो बनाई थी जहां लोग कह रहे हैं भैया निकलो इससे, वहां स्थितियां समझाई मैंने आपको। आरवीएनएल जो इतना छः गुना भागा, क्या वहां प्रॉफिट बुकिंग भी और उसका जो रेवेन्यू जो कम हुआ है वो थोड़ा उसका निगेटिव है, उसे आप थोड़ा समझना। दूसरा भेल के अंदर भी कल मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है। कल की वीडियो जो देखेगा वो उस पार्ट को जानेगा जिस पार्ट के अनुसार हम आगे की चीज़ें कर लेते हैं, यानी साइकोलॉजी कर लेते हैं। और जो आज एनएचपीसी की वीडियो को समझेगा वो आगे का फ्यूचर देखेगा। और इसी फ्यूचर के अनुसार अगर हमें लगता है कि कोई पेनी स्टॉक बुलंदियों पे जा सकता है तो वो तब जा सकता है जब वो काम की स्थितियों के साथ अच्छा हो। और मैं बात कर रहा हूं Suzlon Energy की। Suzlon Energy की लोग Suzlon Energy को भूल गए। जब ये शेयर सात से भी नीचे आ रहा था तब मैंने इसके अंदर आपके लिए उस वजूद के साथ वीडियो बनाई थी जो इसका काम धंधा है। अब कुछ लोग जो हैं बीच में ये निगेटिव हुआ, मैंने निगेटिव कुछ वीडियो इसकी बनाई थी और कहा था कि भैया अपने को भी हमें संभाल कर चलना है। तो एक व्यक्ति ने लिखा कि भैया इस बंदे के ऊपर ना वीडियो मत देखो, इसने पहले ये Suzlon Energy को निगेटिव बताया था। भैया सात रुपये में कहाँ थे आप, दस रुपये में कहाँ थे, बीस रुपये में कहाँ थे, तीस रुपये में आप कहाँ थे जब मेरी वीडियो देख रहे थे आप। भैया ऐसा नहीं है कि ये शेयर गिरेगा नहीं, मैं आपको फिर बता दूं, जब NHPC, HDFC bank, बड़े-बड़े मजबूत चीज़ें गिर सकती हैं तो सुजलॉन का गिरना भी कोई बड़ी बात नहीं होगी हमारे लिए, समझ रहे हो। इसलिए नहीं होगी क्योंकि कुछ लोग इसके अंदर भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है।
आज कंपनी जो है, देखो तो उस व्यक्ति को बता रहा हूं जो कमेंट कर रहा है, दूसरों को तो मना कर रहा है वीडियो मत देखो, और मेरी पूरी वीडियो देखकर कह रहा है कि इसकी वीडियो मत देखो। खुद बंदा देख रहा है, दूसरों को मना कर रहा है। क्या भैया मैं इस इस वजह से उसके साइकोलॉजी पकड़ूं कि ये बंदा कैसा है। जो बंदा खुद को निगेटिव बाहर दिखाता है ना, उससे उसकी दिशा बाहर तो खराब होगी, पर उससे ज़्यादा उसकी दशा पहले घर पे ख़राब हुई होती है, क्योंकि वो घर पे भी सताया हुआ होता है। सताया का मतलब वो अपनी आदतों से अपने माँ बाप से भी टेंशन में होगा, अपने घर वालों से भी टेंशन में होगा, अपने रिश्तेदारों से भी टेंशन में होगा, तब जाकर उसकी ऐसी वाणी होती है, भैया घर वाले तो छक गए मेरे से, अब परेशान हो गए, अब बाहर वालों को परेशान करूंगा। वो कुछ दिन बाहर वालों को परेशान करेगा, जब ठोकर खाएंगे एंड में क्या होगा, उसके बाद पैसा ही नहीं बचने का, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों के पास धन रुक ही नहीं सकता। जिसके अंदर गालियों की बौछार हो, जिसके अंदर दूसरों के प्रति ऐसी नियत हो कि इसे बर्बाद कर दूंगा, इसे वो कर दूंगा, ये बेकार है, वो है, वो व्यक्ति खुद कैसे सही हो सकता है जब उसने निगेटिव चीज़ों को ग्रहण कर लिया है। शेयर बाजार के अंदर शेयरों को वही दूरदर्शी के साथ देख सकता है जिसकी नियत साफ हो और उसको वो चीज़ देखनी आती हो कि भैया जो दूसरे लोग नहीं देख रहे हैं। विजय केडिया साहब वो चीज़ देख लेते हैं जो दूसरे लोग देख ही नहीं रहे हैं। राकेश झुनझुनवाला जी ने क्या टाइटन में देख लिया जो दूसरे आस पड़ोस के लोगों ने देखा ही नहीं था, समझ रहे हो? तो वो दृष्टि की चीज़ें मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। अभी भैया चार साल हुए हैं ना, और मेरे साथ तो बंदे वही जुड़ेंगे जो प्यारे मोहब्बत वाले हों, वही जुड़ते जाएंगे। तो खुद तो देख रहा है, दूसरों को मना कर रहा है। भैया एक लाख से ज़्यादा इसकी मार्केट कैप हो गया Suzlon Energy की। मैंने बीते दिनों आपके लिए Suzlon Energy के ऊपर एक विशेष तौर पर चीज़ें बताई। इस शेयर को हमें लाजमी 2030 की लक्ष्यों के साथ देखना है। वहाँ पर पवन की चीज़ें भी योगदान 500 गीगावाट के साथ देगी। क्या ये चीज़ें आपको याद नहीं होती हैं क्या? क्या है मार्केट कैप, मतलब इसका चला गया है, तो यहाँ से इसने उस स्तर को छू लिया जो ये काफ़ी दिनों से देखना चाह रहा था। काफ़ी सालों बाद ये चीज़ें हुई हैं और वो तब हुई हैं जब इसने अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ के साथ, अच्छी खासी सेल्स साल दर साल ग्रोथ के साथ की है, तब जाकर ये मुमकिन हुआ है। और ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर म्यूचुअल फंड, ज़्यादा से ज़्यादा रिटेलर, एफ आईज, डी आईज अपनी होल्डिंग को इंक्रीज़ करते हुए जा रहे हैं। ये तब जाके मुमकिन हुआ कि Suzlon Energy का शेयर आज भी आपको 76 रुपीज़ करीब का मिल रहा है। अब यहाँ से नहीं गिरेगा भैया, इसकी कोई गारंटी नहीं, ऊपर जाएगा इसकी भी कोई गारंटी नहीं। मकसद आपको समझने होंगे, इनके पास एक अच्छी खासी ऑर्डर बुक है जो इसके सीएफओ ने हमें बता रखा है, उसके दौरान ये अपनी स्थितियों को बहुत मजबूत आगे जाके कर सकते हैं। तो सर आरवीएनएल भी तो भाग रहा था ना, आरवीएनएल छः सौ सैंतालीस रुपये के, आरवीएनएल तो काफ़ी अच्छा शेयर है ना, इससे छः सौ सैंतालीस रुपये के उसने हाई दिखाई थे, आज वो पाँच सौ अट्ठारह का मिल रहा है, मिल रहा है क्या? अब उसे हम कहेंगे खराब हो गया है, पर स्थितियों को हम हम नहीं जान पाते कि क्या चीज़ें होती हैं। तो लाजिमी मेरे विशेष तौर पर मैं आपको बता दूं कि जहां हमें अच्छा खासा प्रॉफिट आ जाए आ जाए मतलब, तो थोड़ा सा प्रॉफिट साइड में, थोड़ा दूर तक देख लो, ताकि हम दोनों तरफ से सेफ। देखो सर, जब तक तो शेयर भागते हैं तब तक वो अच्छे लगते हैं, जिस दिन गिरेंगे उस दिन ही बेकार लगने शुरू हो जाएंगे। तो वो स्थितियों को अगर आप झेल सकते हो तो फिर इसे आप दूर तक के 2030 की स्थितियों के साथ आपको देखना है। देखो सर, सबसे पहले कि जून 2023 में कंपनी ने एक हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ की सेल्स करी और 101 करोड़ का कंपनी ने कर दिया था प्रॉफिट। अब जून 2024 में कंपनी ने अपनी सेल्स को काफ़ी ग्रोथ के अंदर ले आई है, क्योंकि इसके पास इतनी सारी ऑर्डर हैं। तो करीब तेरह सौ इक्यावन करोड़ से कंपनी ने 2022 करोड़ की सेल्स कर दी है और अपना प्रॉफिट करीब 302 करोड़ का। लाजिमी कंपनी के पास अच्छा खासा ऑर्डर बुक है, उस पर वो अमल कर रही है और अपनी सेल्स और अपने प्रॉफिट को बढ़ा रही है। कहाँ से थोड़ी नाजुक स्थितियाँ इसके अंदर हो सकती है, जब कोई अपनी होल्डिंग को इसके अंदर से बड़ा प्लेयर बेचेगा, और वहाँ पर मुझे लग रहा है एफ आईज, क्योंकि एफ आईज इसके अंदर अपनी होल्डिंग को कंटिन्यू ग्रोथ की तरफ ले जा रहे हैं। भैया प्रमोटर तो कंपनी के अंदर से हो रहे हैं थोड़े थोड़े कम, जो तेरह पॉइंट सत्ताईस परसेंट के एफ आईज अपनी होल्डिंग को जबरदस्त बढ़ा रहे हैं, जो करीब इक्कीस पॉइंट तिरपन परसेंट है। डी आईज ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है, जो करीब नौ पॉइंट सत्रह परसेंट है। पब्लिक कंपनी के अंदर है करीब छप्पन पॉइंट जीरो तीन परसेंट। तो जो ये एफ आईज हैं भैया, मैंने आपको पहले कहा था ये अपनी स्थिति को देखते हैं, तो थोड़ा ये स्थितियां आगे जाकर कमजोर कर सकती हैं, है ना। तो हमें थोड़ा सा दो हज़ार तीस के लक्ष्यों के साथ Suzlon को देखना है। जो व्यक्ति संभल संभल कर आगे जाएगा कि भैया, तो फिर क्या होता है कि कहीं भी सफ़र में गए, आपने कोई बजट बनाया कि भैया इतना खर्चा हो सकता है, फिर भी बंदा कुछ एक्स्ट्रा लेके चलता है, आकस्मिक चीज़ें हो जाती हैं। कुछ लोग मनाली की ट्रिप पर गए, कुछ लोग हिमाचल की ट्रिप पर गए, वहाँ पर उनको पता नहीं होता कि भैया कब वहाँ पर बादल फट जाएंगे, कब वहाँ घर डूब जाएंगे, होटल डूब जाएंगे, क्या पता वो वापस आए ना आए, है ना। तो ये जो जो चीज़ें होती हैं इसको समझना है कि भाई मौसम कैसा चल रहा है, ये चीज़ें भी हो सकती हैं, हालात कैसे चल रहे हैं, ये चीज़ें भी हो सकती हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको भापना है। तो Suzlon Energy भैया हमारा सात रुपये में भी ग्रेट था, बीच में जो स्थिति हुई वहाँ पर गिरावट जरूर हुई थी, वहाँ पर कुछ समझाया था, अब भी मैं आपको ही समझा रहा हूँ, क्या तो रहा हूँ खरीद लो बेच लो, बता रहा हूँ अपने को अच्छे आगे दो हज़ार तीस के लक्ष्य के साथ देख सकते हैं, क्योंकि अगर गिरावट हुई फिर उन्हीं आपके और हमारे लक्ष्य खराब हो जाएंगे, लेकिन हमारे लक्ष्य दो हज़ार तीस के हैं इसके।
देखो भैया, एक और संकट भारत की बिजनेस पे, भारत के उद्योग पे, भारत की बड़ी कंपनियों में डालने के लिए तैयार हो रहा है। Something big soon India, यानी कि भारत में कुछ बड़ा होने वाला है। ये उस व्यक्ति ने कहा है। हिडनबर्ग रिसर्च की एक रिपोर्ट आई है, उसने ट्विटर जो अब एक्स के नाम से जाना जाता है वहां पर आया, भारत में कुछ बड़ा होने वाला है। तो सबसे पहले एक चीज़ समझो, अगर भारत में कुछ बड़ा होने वाला है छोटी मोटी कंपनियों में तो होने का नहीं, वो किसमें होगा? बड़े ग्रुप में होगा। थोड़ा संभल कर रहना। ये जो न्यूज आई है ना और ये जो ट्विटर में फैल रही है, इससे थोड़ी स्थितियां बाजार की नाजुक हो सकती हैं। मंडे अगर ये चीज़ें इफेक्ट डाल गई तो हमारे लिए आगे की स्थितियां पॉजिटिव हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? क्योंकि मुझे ये चीज़ें लग रही है बाज़ार को देख के कि एक तेज़ी के आसार, यानी कि जो बड़ी गिरावट होगी उससे पहले तेज़ी के आसार हमें मौके मिले खरीदने के, तो हम बाज़ार के अंदर वो चीज़ें कर सकते हैं, है ना। तो ये जो न्यूज़ है ये बाद में कभी भी आ सकती है, वो तैयार रहो इसके लिए, है ना। तो ये चीज़ भी तोड़ सकती है बाज़ार को, और ये किसी बड़ी फर्म के ऊपर हो सकता है, क्योंकि छोटी मोटी के लिए ये जो हिडनबर्ग रिसर्च है ना काम नहीं करेगा, मैं आपको बता दूं। तो समझ के चलो कोई बड़ा ग्रुप हो सकता है, उसका नाम हमें पता ही नहीं, हो सकता है कुछ भी हो। लेकिन 24 जनवरी 2023 को जब अडानी ग्रुप के अंदर ये चीज़ें आई तो उनके शेयरों के अंदर कितनी ज़्यादा बिकवाली हुई थी, कितनी ज़्यादा उनके शेयर गिर गए थे, और उसकी वजह से मार्केट भी धराशायी हो गई थी। अभी तक के दुख झेल रहे हैं इसका हम अडानी ग्रुप का हिडनबर्ग की वजह से। अब ये हिडनबर्ग की वजह से ये चीज़ें हमारे हो रही हैं। यहाँ सेबी भी इसके ऊपर जांच कर रहे हैं। सेबी ने फोर्टी, फोर्टी सिक्स पेचों का, अ, नोटिस भी भेजा है, कारण बताओ नोटिस भेजा है, उसे वो मान नहीं रहा है। तो अब उसने फिर एक्स पर लिख दिया कि भैया भारत में कुछ बड़ा होने वाला है, तो यहाँ पर थोड़ा संभल जाओ आप। संभलना इसलिए है कि ये चीज़ें अचानक तो होगी नहीं, लग जाएंगे 15-20 दिन, महीना दो महीना, ये चीज़ें हो सकती हैं। क्योंकि जब उसने लिखा है तो भैया कुछ तो करेगा ही करेगा। उससे पहले मौके बाजार में हमें आने की तैयारी मुझे लग रही है ना। तो चीज़ों को समझो, ये न्यूज़ हमें बड़ी गंभीरता के विषयों के साथ लेनी है। ये वो चीज़ हो गई क्योंकि इससे पहले क्रिस वुड ने हमें कहा कि वो पैसा लेकर बैठे हैं और भारत के अंदर वो एक और गिरावट देखना चाहते हैं। अब वो गिरावट किसी भी वजह से हो सकती है, तो जब उनको भी गिरावट दिखेगी तो वो भी खरीदेंगे। क्रिस वुड जो आपको बताया था विदेशी निवेशक हैं, बड़े-बड़े फंड मैनेजर हैं वो। तो स्थितियों को समझो, ये नी-, ये जो न्यूज़ आई है ये आग है, और इस आग को कब और ज़्यादा आग मिलेगी इसका हमें वेट करना पड़ेगा। पर अगर ये मंडे को इस न्यूज़ से गिरावट होती है तो भैया मैं कह रहा हूँ वो अपॉर्चुनिटी हो सकती है। चीज़ों को हमें आगे के लिए देखना पड़ेगा। पर ये वो होगी कि ये बड़ा भारत में हो सकता है भैया, बड़ा भारत में हो सकता है, कुछ लोग इससे डर के कुछ अपनी चीज़ें कर सकते हैं मंडे के दिन, पर वो पता तो नहीं लगा बड़ा वो कब होगा, तो वो बड़ा पंद्रह अगस्त के बाद भी कभी हमें पता लग सकता है। तो वो उस चीज़ की भी हमें तलाश करनी पड़ेगी, भाई इतना बड़ा ही चीज़ क्या बोल दी कि कुछ बड़ा भारत होगा तो सिर्फ बड़े ग्रुप के होगा, तो थोड़ा सा स्थिति को समझ कर चलना है। तो सर Vodafone Idea के अंदर आज काफ़ी दिनों बाद वीडियो बन रही है। एक व्यक्ति तो बार बार मेरे से पूछते हैं सर अट्ठारह टच करेगा, अट्ठारह टच करेगा, और मैंने उनको कहा था कि अट्ठारह टच करेगा, दूसरी बार भी अट्ठारह टच कर दिया, वो व्यक्ति तब भी एग्जिट नहीं कर पाए। वो मेरे से बार बार पूछते अट्ठारह टच करेगा, मैंने कहा सर करेगा, और वो अट्ठारह टच कर गया। उसके बाद फिर शेयर नीचे आया, वो फिर पूछ रहे अट्ठारह टच करेगा। तो भैया ऐसी स्थिति है उसे हमें चलना क्या है, जहां हम एक अपना लक्ष्य तो बनाएं और उसे कामयाबी की तरफ भी देखें और तब भी हम उसमें अमल ना करें, तो फिर ये अट्ठारह करें या पचास करें, हम आपके लिए तो ये फिर भी दस रुपये का ही रहेगा, क्योंकि हम हालातों को नहीं जीत पा रहे हैं, समझ रहे। तो ऐसे लिखने से क्या फ़ायदा कि सर ये इतना जाएगा, उतना जाएगा, इतना जाएगा, उतना जाएगा, जब उसके ऊपर हम अमल ही नहीं कर पाते। तो कुछ चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा, चाहे अट्ठारह जाए चाहे बीस जाए, स्थितियों को हमें देखना पड़ेगा। देखो बारह तारीख को आ रहा है इसका Vodafone Idea का रिजल्ट, और रिजल्ट भी मैंने आपको कुछ लोग कह रहे सर इसके ऊपर अपनी दृष्टि बनाए, भैया मैंने कहा रिजल्ट तो देख लो पहले, रिजल्ट के अंदर आता क्या है, क्या ग्रोथ हुई है, जो इसने फोर जी का विस्तार कर रहा था उसमें क्या चीज़ें हुई हैं, और फाइव जी अभी तक कंपनी के पास आया नहीं है। और कंपनी के साथ साथ आपको देखना है कि भैया एफ पी ओ भी लिया है, पैसा भी इकट्ठा हो गया, प्रमोटर से भी हो गया, उसके बाद भी फाइव जी का कुछ अता पता बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी तरफ बी एस एन एल अपने फोर जी को लॉन्च करने और फाइव जी की चीज़ों के साथ बड़े ढंग से हमें बताता जा रहा है, है ना। तो ये भी चीज़ें आपको समझनी, इसका हमें रिजल्ट देखना पड़ेगा। एक चीज़ मैं आपको और बताऊं जो इसके अंदर अच्छे संकेत ला सकती है, ये वीडियो मैंने आपके लिए बहुत पहले बना दी थी जब एक न्यूज़ निकल कर आई थी कि तेरह अगस्त को एम एस सी आई जो तिमाही है ना, कि भैया कौन से शेयर उसमें से निकलेंगे, कौन से ऐड होंगे M S I, M S C I index में, तो वहां पर Vodafone Idea का भी नाम आ रहा था। ये नुमामा की हाउस की एक रिपोर्ट है, उस अनुसार मैं आप बता रहा हूं कि तेरह अगस्त को जो फेरबदल होंगे कि कौन से शेयर निकलेंगे, कौन से शेयर एंट्री करेंगे M S C I index में, तो वहां नुमामा को लग रहा है भैया Vodafone Idea भी वहां हो सकता है, और अगर Vodafone Idea उसके अंदर होगा तो उस पर बड़ा निवेश भी आ सकता है। तो तेरह अगस्त की ये चीज़ें होंगी, पर ये अप्लाई जो होगा तीस अगस्त को देखने को मिलेगा। तो तेरह और तीस अगस्त आपके सामने आ गया है कि M S C I index में जो फेरबदल होंगे, बदलाव होंगे, जो समीक्षा के बाद, एक समीक्षा है ना, उसके बाद होंगे। अब इस समीक्षा के ऊपर बड़े-बड़े निवेशकों की आंख टिकी है, और ज़्यादा इसलिए टिकी है क्योंकि Vodafone Idea का उसके अंदर नाम आ रहा है। अभी हुआ नहीं है, पहले तो झेलो इसका बारह तारीख का रिजल्ट, बारह को होने क्या वाला है, दूसरा झेलेंगे तेरह तारीख को, भैया कुछ तो पता लग ही जाएगा उस दिन, समीक्षा होगी उस दिन, फिर तीस अगस्त को हमें पता लगेगा हुआ या नहीं हुआ। तो इन स्थितियों को देखो सर, क्या है कि बाजार तो सारा बता के चल रहा है हमें, बाजार तो सारा बताकर चल रहा है। एक व्यक्ति जो कह रहा था कि भैया इस बंदे की वीडियो मत देखो, इसने Suzlon को ये ये कहा था, कहा था, और उस बंदे को मेरे और शेयर नहीं दिख रहे। JP associate, Exide, JK tyre, इन सारी चीज़ों के विधि जो मैंने बताई थी वो उस बंदे को नहीं दिखा, क्योंकि वो बंदा जो है बस अलग ही ढंग का है, वो जो दूसरों को मना कर रहा है खुद देख रहा है ना। तो मैंने जब भी कोई वीडियो बनाई है भैया, हमेशा फैक्ट पर बनाई है। आज भी Vodafone Idea को समझा रहा हूँ, फैक्ट पर समझा रहा हूँ। तेरह अगस्त को समीक्षा होगी, जो बदलाव होंगे तीस अगस्त को हमें वो पता लगेगा। तो इन सारी स्थिति को आपको जानना है। Hinderburg ने अगर ऐसा कुछ लिखा तो वाकई कुछ ना कुछ बड़ा तो India में होने वाला है, और बड़े-बड़े चैनलों में ये चीज़ आ चुकी है और इसके ट्विटर में यानी एक्स पर भी ये चीज़ें हैं। तो ये सोचो कि ये कोई बड़े ग्रुप में होगा, छोटी कंपनी के लिए तो ये होने का ही नहीं है ना, या फिर बड़ी कुछ चीज़ों का खुलासा हो सकता है। तो क्या करना है, थोड़ा संभल कर रहना है। अब इस संभल के साथ साथ थोड़ी अपॉर्चुनिटी और निकल कर आ सकती है, क्योंकि जब शेयर नीचे की तरफ आते हैं तो वहाँ अपॉर्चुनिटी आई जाती है, तो उसे भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा। और फिर आपको गिरावट के लिए तैयारियां भी करनी है, क्योंकि काफ़ी लोग जो बोल चुके हैं ये ऐसा हो जाएगा, मार्केट हाई पे है, वो है, ये है, तो उन स्थिति को भी आपको समझ कर चलना है। Suzlon Energy 2030 का ही सितारा है, मार्केट कैप हो गई है, इसके लिए अच्छे संकेत हैं, और जो इसका प्रॉफिट बढ़ा है, सेल्स बढ़ी है, वो भी ग्रोथ के अनुसार है। NHPC का शेयर सत्तर आए, अड़सठ आए, पचास जाए, सौ जाए, दो सौ जाए, काम बिल्कुल भी मत भूलना। रणनीतियों पे अपने हिसाब से काम करना है, बेवजह किसी शेयरों को बिल्कुल भी नहीं लेना है, किसी के कहने पर टारगेट पर शेयरों को बेचना भी नहीं है। अपने अनुसार वर्क कीजिए, जिस दिन आपने अपने अनुसार वर्क किया सब कुछ अच्छा हो जाएगा। किसी को भी मेरे चैनल पर खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है, मैं आपको फिर से एक बार बार बता दूं, है ना, कुछ भी नहीं है। जो न्यूज आई है वो मैंने आपको बताई है। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।